कभी कभी हमारा मन दाल सब्ज़ी खाने का नहीं होता है तो उस केस में हम या तो rajma बनाते हैं या फिर छोले। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Khao Banao Kitchen में। तो rajma तो बहुत ही तरीके से लोग बनाते हैं, लेकिन आज हम बनाएँगे rajma मसाला। तो rajma मसाला बहुत ही जल्दी और जायकेदार बने, जिसे खा के छोटे बड़े सभी खुश हो जाएँ। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं अपना rajma मसाला। तो सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी rajma और साथ में ही वन फोर्थ कटोरी हम ले लेंगे खड़ी काली वाली उड़द दाल। दोनों को ही हम चार से पाँच घंटे भिगाकर इसे फुला लेंगे। अगर इसे आप ओवरनाइट भिगा कर रखेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया फूल जाता है। तो मेरा rajma खूब अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे डालेंगे कुकर में। तो rajma के साथ में ही हम अपनी दाल भी डाल लेंगे कुकर के अंदर इस तरह से। तो हमने अपने कुकर में rajma और उड़द दोनों ही डाली हुई है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो ग्लास पानी और साथ में ही हम डालेंगे इसके अंदर एक चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी डाल के इसे हम पाँच से छः सीटी लगा के खूब अच्छे से rajma को गला लेंगे, rajma और उड़द उड़द को। तो इसे हम बंद करके ढक्कन इसे हम अपनी आंच पे रख लेंगे सीटी लगने के लिए। तो rajma को हम बहुत बढ़िया से ही पकाएँगे, नहीं तो rajma खड़ा खड़ा और पानी अलग वो rajma अच्छा नहीं बनता है। तो rajma खूब अच्छे तरह से नरम होना चाहिए। मैं दिखा रही हूँ, हमने rajma खूब बढ़िया से नरम कर लिया हुआ है। नरम होने के बाद rajma खूब बढ़िया पकता है। ये कितना मुलायम हो गया है, दिखा रही हूँ, उठाते ही हाथ के नीचे दबाते ही गल जा रहा है। तो अब सबसे पहले हमने अपनी आंच पे एक कुकर चढ़ाया हुआ है और उसमें हमने डाला है पाँच से छः चम्मच सरसों का तेल, और तेल मेरा गरम सा हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और साथ ही में हम डाल देंगे एक पिंच हींग। अब इसमें हम डालेंगे एक तेज़पत्ता और साथ ही में एक बड़ी इलायची और दो हरी इलायची। इसके बाद हम थोड़ी सी एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, तीन से चार लौंग डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम एक से दो सेकंड पका लेंगे खूब बढ़िया से। इसमें हमने बहुत ही थोड़ी सी जावित्री भी डाली है, जो कि मैं बोलना भूल गई थी। और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे पंद्रह से बीस छिले हुए लहसुन की कलियाँ और इसे हम एक से दो सेकंड पका लेंगे।
इसके बाद हम इसमें डालेंगे हमने चार से पाँच प्याज को खूब पतला पतला काट रखा हुआ है। लहसुन हल्का सा पकाने के बाद हम इसके अंदर अपने प्याज को भी डाल के अच्छे से पकाएँगे। तो मैं इसमें खूब बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। तो rajma के अंदर थोड़ा सा प्याज और लहसुन ज़्यादा मात्रा में डाला जाता है, जिससे कि इसका स्वाद बिल्कुल ही गजब का आता है। तो प्याज को चलाते हुए हम एक से दो मिनट तक पकाएँगे। जब मेरा थोड़ा सा प्याज पक जाएगा तो फिर हम इसमें डाल देंगे। हमने चार से पाँच टमाटर के एक से दो टुकड़े कर रखें, इसे डाल देंगे। इसे भी हम थोड़ा सा पकाएँगे। तो इस तरह से हम अपना सारा ही कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। मैं हरी मिर्च भी डाल ले रही हूँ। और साथ में मसाला अच्छे से पक जाए, इसके लिए हम इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम अपने कुकर में ढक्कन लगा के इसे दो सीटी लगा के पकाएँगे खूब बढ़िया से, ताकि प्याज और टमाटर खूब अच्छे से गल जाए। तो अब मेरे कुकर में दो सीटी लग गई है, अब मैं इसे उतार के खोल लूँगी। तो मेरा प्याज टमाटर खूब बढ़िया से गल चुका है और अब मैं इसे चला करके अपने टमाटर से छिलके को निकाल लूँगी सबसे पहले। और साथ ही में जो हमने तेज़पत्ता और दालचीनी डाली है, इसे भी निकाल के अलग कर लेंगे। आप चाहें तो तेज़पत्ता और दालचीनी को साथ में पीस भी सकते हैं, लेकिन मैं इसे निकाल ले रही हूँ क्योंकि तेज़पत्ता और दालचीनी दोनों का ही अंश मसाले के अंदर आ चुका है। तो अब इसे हम एक मिक्सी जार में सारे ही मसालों को डाल के खूब बढ़िया से पीसेंगे। तो इसे मैं एक मिक्सी जार में डाल ले रही हूँ और इसका हम खूब अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो मेरा पेस्ट भी खूब बढ़िया से तैयार हो गया है। तो हमने ली हुई है एक चम्मच खड़ी धनिया और इसे हम इमाम जस्ते में डाल के थोड़ा कूटेंगे और इसके साथ ही हम दो हरी इलायची भी कूट लेंगे। इसका हम तड़का लगाएँगे rajma के अंदर, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका खुल के आएगा rajma का। Rajma में हम धनिया तो डालते ही हैं पिसी हुई, लेकिन साथ में कच्ची खड़ी धनिया को कूट के डालेंगे तो उसका स्वाद ही बिल्कुल ही अलग सा आएगा। तो हमने अपने कुकर में एक चम्मच बड़ा वाला बटर डाला हुआ है और साथ ही में जो हमने धनिया और इलायची कूटी है उससे डाल दिया है और इसके साथ ही हम डाल देंगे एक पिंच हींग। तड़के का की सुगंध खूब अच्छी आ रही है और साथ में डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में ही हम डाल देंगे आधा चम्मच rajma मसाला इसके अंदर। इस तरह से डाल के हम पहले सारी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे एक से दो सेकंड। दिखा रही हूँ, मेरा सारा मसाला खूब बढ़िया से पक गया है। अब इसके अंदर हम डाल लेंगे जो हमने प्याज और टमाटर पीस के रखा है, इसे हम खूब बढ़िया से पकाएँगे जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए। जैसे हम सारे ही मसाले पकाते हैं, उसी तरह हम इसके भी मसाले पका लेंगे खूब बढ़िया से। तो मैं दिखा रही हूँ, मेरे मसाले खूब बढ़िया से पक चले हैं। तो अब हम मिक्सी जार में जिसमें हमने मसाले पीसे हुए थे, थोड़े मसाले लगे हुए हैं तो हम मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे आधी कटोरी के करीब में और उसे हम डाल लेंगे अपने मसाले में। इस तरह से हम डाल के मसाले को अच्छे से पका लेंगे फिर से एक बार। फिर से हम मसाले को बिल्कुल ही उसी तरह से पकाएँगे जब तक कि मसाले पर तेल ऊपर आने लग जाए। तो मेरा मसाला खूब बढ़िया से पक चला है, इसमें तेल ऊपर दिखाई देने लग गया है। मैं दिखा रही हूँ मसाले कितने बढ़िया से पक चले हैं। तेल बिल्कुल ही ऊपर आने लगा है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे अपने बॉयल किए हुए rajma और दाल को, जो हमने बॉयल कर रखा है। तो rajma और डाल, दाल को डाल के हम फिर से इसमें इसका ढक्कन लगा करके दो से तीन सीटी लगाएँगे। तो हमने rajma सारा ही डाल दिया और अब मैं इसमें ढक्कन लगा के फिर से इसमें दो से तीन सीटी लगा लूँगी ताकि rajma खूब अच्छे से पक जाए। तो अब मैं इसे खोल के दिखा रही हूँ कितना बढ़िया से rajma पक के तैयार हो चला है। तो मैं इसे चला के दिखा रही हूँ कितना ही बढ़िया पक के एकदम रेडी हुआ है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और साथ ही आधा चम्मच अमचूर का पाउडर और इसके साथ ही हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी को हमने क्रश करके डाला हुआ है और थोड़ा सा हम डाल देंगे हरा प्याज चॉप्ड किया हुआ और साथ में हरी कटी धनिया डाल के मेरा rajma एकदम से रेडी है सर्व करने के लिए। खूब बढ़िया से rajma बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल के दिखाऊँगी आपको कितना बढ़िया rajma पका हुआ है। इसका कलर भी बहुत बढ़िया आया है। न तो rajma और पानी अलग-अलग नहीं दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल ही बढ़िया से ग्रेवी बनके तैयार हुई है। तो अब मैं इसे एक बाउल में निकालने जा रही हूँ। तो कितना बढ़िया और लाजवाब सा जायकेदार rajma बनके तैयार हुआ है। कितना बढ़िया दिख भी रहा है। कितना दोनों ही मसाले और rajma एक दूसरे में कितने बढ़िया से मिक्स हुए हैं। ये जितना बढ़िया दिखाई दे रहा है उतना ही खाने में भी लाजवाब है, स्वादिष्ट। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी rajma की रेसिपी अच्छी लगी हो वीडियो, तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर ही कर दें, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। और साथ में हम अपने rajma पर डाल देंगे एक चम्मच देसी घी।
और इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ी सी प्याज, कतरे हुए प्याज के टुकड़े और साथ में थोड़ी सी हरी कटी धनिया। तो एकदम से रेडी है राजमा खाने के लिए। तो दोस्तों, हमने कितनी ही आसानी से लाजवाब सा राजमा बना के तैयार किया हुआ है। तो दोस्तों, आप भी एक बार ज़रूर से ही इस आसान से राजमा मसाला की रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई करें और अपने घर में इस तरह से पका के अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर ही इंजॉय करें। मिलते हैं इसी तरह किसी और नई रेसिपी के साथ। तो आज मैं अपने राजमा को सर्व कर रही हूँ चावल के साथ। राजमा चावल खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इसे चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ, जिस चीज़ के साथ आपका दिल करे उसके साथ आप खा सकते हैं। Thank you.